तो चलिए बच्चों बात करते हैं what is Dettol and tincture iodine. देखिए इसमें दो क्वेश्चन हम एक साथ किए हैं। यदि आपसे कहा जाए what is Dettol, तो जितना देर तक हम Dettol समझाएंगे Dettol वाला लिखिएगा, और what is tincture iodine तो Tincture of iodine वाला, ये नहीं जो दोनों लिख दीजिएगा। क्वेश्चन में किसका आंसर के, कितना करना है ये सबसे पहले जानकारी होना चाहिए। तो कहा जा रहा है what is Dettol, बहुत फेमस टर्म है Dettol, सब लोग जानते होंगे। तो सबसे पहले Dettol समझ लीजिए एक मिक्सचर है। Dettol क्या है? एक मिक्सचर है। किसका किसका? क्लोरोजाइलिनॉल और दूसरा किसका? टर्पेनियोल, मतलब दोनों का ये मिक्सचर है। अब मत पूछ दीजिएगा सर जी फार्मूला, फार्मूला के फेर में मत पड़िए, क्योंकि जेई और नीट से तो इसको निकाल ही दिया गया है, chemistry in everyday life, इसीलिए ट्वेल्थ का लेवल का बात कीजिए। तो ये मिक्सचर है किसका बच्चों? क्लोरोजाइलिनॉल और टर्पेनियोल का। Dettol एक्ट एज antiseptic, यानी जिसको हम खा नहीं सकते हैं, सिर्फ अपने बॉडी पर लगाते हैं, उस सभी को क्या कहा गया है बच्चों? antiseptic. और जिसको खाते हैं उसका नाम एंटीबायोटिक। तो Dettol act as antiseptic to the living tissue, यानी ऊपर से सच एज वुंड, जहां पे घाव हो गया है, कट गया है, अल्सर हो गया है, वहां पे हम इस Dettol का इस्तेमाल करते हैं। अगेन चलिए Tincture of iodine, जब हम लोग when two to three percent I two in alcohol, यदि दो से तीन परसेंट आयोडीन हम किसमें डिजॉल्व कर दें? alcohol में, तो उसको क्या बोलिएगा? Tincture iodine. Tincture iodine act as antiseptic, ये भी जो है एक क्या है? antiseptic है, मतलब लगाने वाला दवा है, खाने वाला दवा नहीं है। फिर ये भी कहां पे लगाया जाता है बच्चों? घाव पे लगाया जाता है। तो क्लियर हो गया। What is Dettol कहा जाए तो बस इतना ही तक लिखिएगा, what is tincture of iodine कहा जाए तो ये लिखिएगा, और यदि कह दिया जाए what is antiseptic तो दोनों लिख दीजिएगा। मार दीजिए इसी पर लाइक का बटन और शेयर कर दीजिए।